नमस्कार साथियों, मेरा नाम मनोज है और आप देख रहे हैं दृश्य कला। दृश्य कला की सेशन में आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है बुंदेलखंड शिल्प मंडल के बारे में। हालांकि इससे पहले हम लोग काफ़ी दिनों तक गैप किए हैं, क्षमा कीजिएगा, कुछ काम पड़ गए थे, जैसे कि झांकी निकलने थे तो उस झांकी की तैयारी में हम लोग दिन और रात मिला करके लगे हुए थे, थोड़ा सा उसके कारण से। बाकी जो है कुछ माइक भी प्रॉब्लम था, तो अभी भी माइक का प्रॉब्लम है, हालांकि अब दूसरे ढंग से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो उस पर ध्यान मत दीजिएगा, अपने टॉपिक पे ध्यान दीजिएगा। चलिए चलते हैं, बिना किसी देरी के बात करते हैं इस पर। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं स्पेसिफिक वो है बुंदेलखंड शिल्प मंडल के बारे में। बुंदेल बुंदेलखंड शिल्प मंडल, ठीक है, इस पे बात करने वाले हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि खजुराहो के बारे में बात करने वाले हैं। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मध्य प्रदेश के एरिया के जितने भी मंदिर हैं उनके बारे में बात करेंगे हम। इसको जो है खजुराहो उपशैली भी कहते हैं, यानी खजुराहो उपशैली, ठीक है, खजुराहो उपशैली भी इसको कहते हैं। और उसके साथ साथ इसका जो समय, इस मंडल का पूरा जो समय हम लोग पढ़ते हैं वो तकरीबन दसवीं से तेरहवीं सदी के मध्य में हम लोग हम लोग इसकी बात करते हैं। दसवीं से लेकर के तेरहवीं ईस्वी की बात करेंगे, ठीक है। और उसके साथ साथ जो है इस मंडल के अंतर्गत खास तौर पर हम मध्य प्रदेश के चंदेल वंश के शासक के बारे में बात करेंगे, यानी कि हम जो पढ़ने वाले हैं इनके sculptures व मंदिर के बारे में, खास करके चंदेल वंशीय है, चंदेल वंशीय, ठीक है। ये जो है एमपी क्षेत्र के खजुराहो के बारे बात हम लोग करने वाले हैं, ठीक है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जो है चंदेल वंशीय राजाओं में कुछ जैसे महत्वपूर्ण राजाओं को हम लोग स्टडी करेंगे, जैसे कि उन महत्वपूर्ण राजाओं में जैसे हर्षदेव हैं, एक तो हर्षदेव है, ठीक है, और दूसरे यशोवर्मन, यशोवर्मन, और उसके बाद जो है धंग हैं, धंग हैं, और एक और हैं जस जय शक्ति, हाँ जय शक्ति नाम है, जय शक्ति, ठीक है। इस तरह से अलग अलग इसमें राजा थे जो कि अपने अपने समय में जो है कुछ अच्छा खासा काम करवाए हैं, तो उनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो इन पहले बताया गया है कि इन शासकों के काल में हम मूर्तिकला और स्थापत्य कला के बेजोड़ नमूने को देखते हैं। तो हम लोग जो स्पेसिफिक बात करेंगे, यानी कि कुछ तो हम स्कल्प sculpture के बारे में बात करेंगे और उसके बाद जो है कुछ हम Architecture के बारे में बात करेंगे, ठीक है।
इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले जो है हम इनके कुछ एरिया को देख लेते हैं, कुछ इनके दिशा को देख लेते हैं कि आखिर ये मतलब खजुराहो के कितने या फिर जो है बुंदेलखंड के किस किस एरिया में कहाँ कहाँ पर ये विद्यमान हुए हैं। थोड़ा सा कभी कभी जो है पूछा जा सकता है, तो सतर्क रहना बेहद ज़रूरी है। तो अगर हम इनका शासन क्षेत्र की बात करते हैं, इनके शासन क्षेत्र के अंतर्गत अगर हम बात करते हैं तो उत्तर में यमुना से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी तक ये विस्तृत थे। यानी कि हम कह सकते हैं कि इनका विस्तार क्षेत्र विस्तार क्षेत्र की बात करते हैं तो कह सकते हैं कि ये उत्तर से लेकर, उत्तर में जो है, उत्तर में ये यमुना से लेकर के, यमुना से लेकर दक्षिण में दक्षिण में नर्मदा नदी तक ये इन लोग का विस्तार था, ठीक है, नर्मदा तक, ठीक है। और अगर हम जो है एक दो दिशा और बाकी है जिसमें हम पश्चिम में अगर हम देखेंगे तो ये चंबल से लेकर के टोंस तक था, यानी कि पश्चिम में अगर हम देखते हैं, पश्चिम में चंबल से लेकर के, चंबल से लेकर पूरब में टोंस नदी तक, ठीक है, टोंस तक। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो ये जो आप देख रहे हैं इतना पूरा, यही है आपका जो है पूरा बुंदेलखंड क्षेत्र, ठीक है, बुंदेलखंड। थोड़ा इस बात को ध्यान दीजिएगा, इतने के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, इतने के बारे में। तो चलिए देरी नहीं करते हैं, अब थोड़ा सा इनके हम मुख्य चीज़ों पे बात करते हैं। इनका जो अधिकांश जिक्र हम करते हैं वो खजुराहो क्षेत्र से जो मूर्तियाँ मिलती हैं, है ना, या फिर इस मंदिर मिलते हैं, उनके बारे में जिक्र करते हैं। और क्यों जिक्र करते हैं? इसलिए कि इन चंदेल वंशीय शासकों का जो राजधानी थी, इनकी जो राजधानी थी वो थी क्या? खजुराहो। इसलिए हम लोग इनके बारे में बात करते हैं, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और खजुराहो में इन्होंने अधिकांश मंदिरों का निर्माण करवाया, यानी कि इसलिए इसीलिए जो है इस खजुराहो को, इसीलिए इस खजुराहो को मंदिरों का नगर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मंदिरों का नगर भी कहा जाता है, ठीक है। अब चलिए मेन मेन जो है मंदिरों में बात करते हैं, उनके खास जो हैं खजुराहो के मंदिर समूह में अगर हम बात करते हैं, इनके खजुराहो यहाँ लिख दे रहे हैं, खजुराहो के मंदिर समूह, ठीक है। इन मंदिर समूह में अगर हम बात करते हैं तो तीन टाइप के मंदिर मिले हुए हैं, तीन या चार टाइप के मंदिर मिले हुए हैं। जैसे कि शैव धर्म से संबंधित है, कुछ वैष्णव धर्म से संबंधित है, कुछ शाक्त हैं और कुछ जैन हैं। तो इन चारों में जो है, जो मुख्य मुख्य मंदिर हैं उन्हीं पे ही हम चर्चा करेंगे, जहाँ से सवाल पुट अप किए जाते हैं। बाकी जो है अनर्गल चीज़ों पे विशेष टाइम पास नहीं किया जाएगा, क्योंकि उससे बेहतर है कि जो फेमस फेमस चीज़ें हैं, मुख्य मुख्य चीज़ें हैं, उन्हीं पे बात किया जाए तो ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो हम सबसे पहले बात करते हैं शैव धर्म से संबंधित जो मंदिरें हैं, शैव से संबंधित। इसमें अगर हम मंदिर के जो फे-, फेमस मंदिर है, जैसे कि एक है कंदरिया महादेव मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर, इसके बारे में अच्छा खासा सवाल पूछा जाता है, ठीक है। उसके अलावा जो है इसी में जो है विश्वनाथ मंदिर है, तो ज़्यादा हम उसकी चर्चा नहीं करेंगे। और उसके बाद जो है महामृत्युंजय महादेव है, दूलादेव मंदिर है, इस तरह के मंदिरें हैं। ये शैव धर्म से संबंधित है। एक आता है शाक्त मंदिर, या फिर चलिए दूसरा है वैष्णव मंदिर। वैष्णव मंदिर, इसमें जो है वैष्णव में जो है कि जो खास मंदिर है, जैसे वैकुंठ मंदिर है एक, जो जिसको हम लक्ष्मण मंदिर कहते हैं, वैकुंठ मंदिर, इसको हम लक्ष्मण मंदिर कहते हैं, ठीक है, लक्ष्मण मंदिर, ठीक है। इसके अलावा जो है इसी में चतुर्भुजी मंदिर भी है, लिख दे रहा हूँ चतुर्भुजी मंदिर। फिर उसके बाद जो है अगर हम शाक्त मंदिरों में देखेंगे तो एक और है जैसे कि शाक्त, सॉरी ये शाक्त, ठीक है। इसमें अगर हम देखते हैं तो जो बहुत फेमस है चौंसठ योगिनी मंदिर, चौंसठ योगिनी मंदिर, ये बहुत ज़्यादा फेमस है, इसके बारे में खूब पूछता है। और बाकी जो है अगर हम जैन धर्म से संबंधित बात करते हैं, जैन में अगर हम देखते हैं तो वो है जैसे कि पार्श्वनाथ मंदिर है, आदिनाथ मंदिर है, घंटाई मंदिर है, ठीक है, घंटाई मंदिर। देखिए इसमें जो है, जो अभी हम लोग शैव धर्म से संबंधित मंदिर पढ़े हैं, एक है कंदरिया महादेव मंदिर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में जो है मंदिर से रिलेटेड कोई भी चीज़ पूछ सकता है, इस मंदिर में जो sculptures इस्टेब्लिश हैं उनके बारे में पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद जो है बैकुंठ मंदिर है, है ना, फिर चतुर्भुजी मंदिर है। देखिए इसमें जो सवाल पूछेगा इन सवाल में क्या रहेंगे कि जो अलग-अलग धर्म से संबंधित यहाँ मंदिरें मिले हैं वो पूछ सकता है कि देवी जगदम्बी मंदिर कहाँ है, किस धर्म से संबंधित है, वामन मंदिर कहाँ है, मतलब वैष्णव धर्म से संबंधित, इस तरह से अलग-अलग पूछ सकता है। बाकी उनके अंदर डिटेल में नहीं जाएगा। अगर डिटेल में जाएगा आपका तो ये कंदरिया महादेव मंदिर में जाएगा आपका, और उसके बाद चौसठ जोगनी में जा सकता है। बस इतना ही ध्यान दीजिएगा। बाकी जो है बहुत कुछ विशेष डिटेल नहीं जाना है। अगर घंटे के नाम देता है तो इसका मतलब है कि जैन धर्म से संबंधित है, है ना। इस तरह से थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अब जो है, अब हम इनके मंदिरों के योजना के निर्माण के बारे में अगर थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे, थोड़ा इमेज दौड़ा लेंगे दिमाग में, तो थोड़ा सा ईजिली हो जाएगा इनको समझने में। इनके योजना में अगर हम बात करते हैं मंदिरों के योजना, इनके योजना में जैसे हम लोग इससे पहले पढ़े हुए थे उड़ीसा के मंदिरों में, उड़ीसा में देखे होंगे आप लोग कि पहले क्या पड़ता है, आ, क्या नाम है आपका ये भोग मंडप है ना, फिर नट मंडप पड़ता है, है ना, फिर उसके बाद जो है आपका ये, ये क्या नाम इसका बोलते हैं, नाम नहीं याद आ रहा है, इस तरह मतलब इस तरह से अलग-अलग चरण में जो है मिलते हैं, है ना। तो जा करके तब गर्भगृह मिलता है। तो इन इसी तरह से इनके योजना में अगर हम देखते हैं तो जैसे कि आपका है सबसे पहले अर्धमंडप पड़ेगा, ठीक है, अर्धमंडप पड़ेगा, फिर उसके बाद जो है मंडप पड़ेगा, फिर उसके बाद महामंडप पड़ेगा, ठीक है, इस तरह से अलग-अलग। फिर उसके बाद अंतराल आता है इस तरह से, तब उसके बाद क्या आता है, गर्भ गृह, ठीक है, इस तरह से है। और यहाँ के जितने भी मंदिर होते हैं वो पंचायतन शैली में होते हैं, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जितने भी मंदिर होते हैं क्या होते हैं, पंचायतन शैली में होते हैं और नागर स्टाइल में होते हैं, ध्यान दीजिएगा, नागर शैली, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ के मंदिर निर्माण में जैसे पन्ना खादा खादान के स्थानीय गुलाबी और मटमैले ग्रेनाइट का पत्थरों का यूज हुआ है। जो पत्थर यूज हुआ है, पत्थर जो यूज हुआ है वो पन्ना जिला में एक, मतलब पन्ना जिला एक स्थान है, ठीक है, और इसी जिला में एक खदान है, ठीक है, खदान। तो यहीं से जो है ये सारे पत्थर जो है मिले हुए हैं। और ये पत्थर जो गुलाबी, जो इनका रंग होता था वो गुलाबी और मटमैले ग्रेनाइट में होते थे, गुलाबी व मटमैले ग्रेनाइट, ठीक है, ठीक है, ग्रेनाइट। इस बात पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जो है अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ के मंदिर में परकोट नहीं होता है। परकोट का मतलब कि चार दीवारी नहीं होता। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि मन, यहाँ के मंदिर में के मंदिर में परकोट नहीं होता, ठीक है, नहीं होता। परकोट का मतलब होता है कि चार दीवारी, ठीक है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और उसके बाद एक चीज़ और पहचान करने का तरीका है कि इनके जो शिखर होते हैं उस शिखर में भी एक छोटा शिखर होता है, तो जिसको हम उर्सरिंग बोलते हैं, है ना। तो इसको भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए कि थोड़ा सा हम ड्रॉ करके दिखा दे रहे हैं आपको, कुछ चीज़ें बता दे रहे हैं, जैसे कि ये इस तरह से इनके शिखर होते हैं, ठीक है। और फिर इस तरह से इनके अलग-अलग इसमें भी शिखर होते हैं, फिर यहाँ भी शिखर होता है, फिर यहाँ भी शिखर होता है, इस तरह से, इस तरह से थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इमेज देखेंगे ना तो ये जो अलग-अलग शिखर होते हैं इसी को हम उर्सरिंग बोलते हैं, उर्सरिंग, ठीक है। और ये तो पूरा शिखर ही है। यहाँ जो कर्व हो रहा है ना, ये इतना जो कर्व हो रहा है ये आपको ग्रीवा इसको बोलते हैं, इसको भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अलग-अलग है, यहाँ कार्निश होता है, फिर इस तरह अलग-अलग होता है। इसके बारे में चर्चा कब करेंगे, जब हम अलग-अलग स्टाइल के बारे में पढ़ेंगे, जैसे नागर, वेसर, द्रविड़ के बारे में पढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से हम लोग चर्चा किया जाएगा। फिलहाल इसको इस पे ध्यान देते हैं। फिर उसके बाद जो है आ, इनके हम प्रमुख मंदिरों पर विशेष फोकस करते हैं, नहीं तो ऐसे ही बात करने में समय बीत जाएगा। प्रमुख मंदिरों में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले हम इनके कंदरिया महादेव मंदिर के बारे में बात करते हैं। पहला मंदिर हम बात करते हैं कंदरिया महादेव मंदिर, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। तो कंदरिया महादेव मंदिर के बारे में अगर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले ये ध्यान देने जरूरी है कि ये जो मंदिर है ये पंचायतन शैली में है, पहले बताया गया है पंचायतन शैली में है। और ये मंदिर जो है छतरपुर जिला में है।
छतरपुर जिला में है, ठीक है। और उसके बाद जो है छतरपुर जिला कहाँ, खजुराहो, ये तो पता ही है, उसी के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग, खजुराहो में है। और इसका जो निर्माण हुआ है ना, वो गंडदेव के पुत्र जिसका नाम था विद्याधर, उन्हीं के समय हुआ है। कह सकते हैं निर्माण के बारे में हम, इसका निर्माण गंडदेव के पुत्र जिसका नाम था विद्याधर, इन्हीं के समय में ये निर्माण हुआ था। तकरीबन हुआ था इसका निर्माण एक हज़ार तीस एडी ईस्वी, ठीक है, इस तरह से कुछ है। आइए इनके बारे में थोड़ा सा कुछ हम चर्चा करते हैं कंदरिया महादेव के बारे में कि sculptures किस तरह से हैं, इसकी योजना क्या है, थोड़ा सा ज़रूरी है जानना। तो हम इनके योजना व sculptures के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले योजना में हम जैसे बोले थे कि सबसे पहले अर्धमंडप पड़ता है, फिर उसके बाद जो है मंडप पड़ता है, फिर महा महामंडप पड़ता है, फिर अंतराल पड़ता है, गर्भगृह पड़ता है। वही योजना है जो हम इससे पहले भी थोड़ा दो मिनट पहले बात किए हैं। और इस बात पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि इसमें जो मूर्तियाँ मिली हैं तकरीबन, वो तकरीबन जो है आपका नौ सौ से अधिक मूर्तियाँ इसमें प्राप्त हुई हैं। उन नौ सौ से अधिक मूर्तियों में जो कुछ मूर्तियाँ के नाम हम लेंगे जो फेमस हैं, जैसे कि इनकी प्रमुख मूर्तियों में अप्सराओं का प्रदर्शन है, अप्सराओं का प्रदर्शन प्रदर्शन और हाथियों और घोड़ों पर सवार योद्धा शिकार करते हुए, हाथियों एवं घोड़ों पर सवार योद्धा शिकार करते हुए, ठीक है। उसके अलावा जो है स्त्री पुरुषों के बीच में कामुकता में लीन, ये तो बहुत ज़्यादा फेमस है, इसीलिए तो ये प्रसिद्ध है खजुराहो। हम कह सकते हैं कि स्त्री पुरुष कामुकता में लीन, ठीक है। व्यालों और नाग कथाओं का अंकन है इसमें, व्यालों और नाग कथाओं का अंकन है। उसके अलावा जो है वासना में डूबी हुई आकृतियाँ बताए गए हैं, यही जो स्त्री पुरुष कामुकता में है, लिख दे रहे हैं यहाँ पर, वासना में डूबी आकृतियाँ, ठीक है।
एक और ख़ास मूर्ति है जिसके बारे में विशेष पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, वो है लक्ष्मी नारायण की मूर्ति है। लक्ष्मी नारायण की मूर्ति है इसमें, ठीक है। ये लक्ष्मी नारायण की मूर्ति जो है आपका लाल बलुआ पत्थर में है, लाल बलुआ पत्थर में है, ठीक है। ये जो लक्ष्मी नारायण की मूर्ति है, इस बात को ध्यान दीजिएगा, विष्णु और लक्ष्मी है इसमें। नारायण का मतलब नाम है विष्णु, यहाँ लिख दे रहे हैं कॉमा में, विष्णु व लक्ष्मी की मूर्ति है, ठीक है। उसके अलावा जो है एक चीज़ और इसमें थोड़ा ध्यान देते हैं कि इसके अलावा जो और मूर्ति मिली है, जैसे वाद्य यंत्र बजाते हुए है, बजाते हुए देखें हम वही वही नाम लिख रहे हैं यहाँ पर जो जो सवाल में पूछे गए हैं, जैसे NET JRF में भी पूछे गए हैं, है ना, यूजीसी NET में, TGT PGT में भी पूछे गए हैं, खासतौर पर डीएसएसबी में भी पूछे जाते हैं, और मिथुन आकृतियाँ हैं, इस तरह से अलग अलग यहाँ पर हैं, ज़्यादा इसमें ध्यान नहीं देने हैं। ये तो रहे शैव धर्म से संबंधित एक मंदिर जिसका नाम था कंदरिया महादेव मंदिर। अब हम थोड़ा सा दूसरे वैष्णव धर्म से संबंधित एक, एक मंदिर का नाम लेंगे जो थोड़ा सा फेमस है, एक या दो मंदिर का नाम लिखते हैं। सबसे पहले हम नाम लेते हैं दूसरा नंबर का मंदिर जो है आपका वैकुंठ मंदिर, जिसके बारे में बोले थे अभी हम, वैकुंठ मंदिर, यानी कि हम इसको बोलते हैं लक्ष्मण मंदिर, मंदिर, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं। इसका जो निर्माण हुआ है वो है 930 से लेकर के 950 ईस्वी, ठीक है। और इसका निर्माण जो है यशोवर्मन द्वारा निर्मित किया गया है, यशोवर्मन द्वारा क्या निर्माण हुआ है, ठीक है। और ये जो मंदिर समर्पित है किसी देवता को, तो वो देवता का नाम है वैकुंठ विष्णु को समर्पित है, वैकुंठ विष्णु को समर्पित है, ठीक है। और ये भी मंदिर जो है आपका पंचायतन शैली में है, ठीक है। और उसके अलावा और क्या इस पे बात किया जा सकता है, बहुत ज़्यादा नहीं है। इसमें प्रमुख रूप से हम मूर्तियों के बारे में बात किया जा सकता है। जैसे कि मूर्तियों के बारे में अगर हम बात करते हैं, यहाँ लिख दे रहे हैं मूर्तियाँ, तीन सिर वाले विष्णु की मूर्ति है, बहुत फेमस है। तीन सिर वाले विष्णु, ठीक है। अब देखिए देखिए तीन सिर वाले विष्णु में क्या क्या नमूने हैं। जैसे कि बीच का जो सिर है वो मानव विष्णु का है, बीच का जो सिर है वो मानव विष्णु का है, ठीक है। और उसके बाद जो दोनों किनारे पे हैं, दो किनारे पर इसे लिख दे रहे हैं, दो किनारे पर जो है, एक तरफ तो आपका वराह का है, वराह मतलब वही सुअर, और दूसरी तरफ जो है आपका नरसिंह का है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। और ये जो तीन सिर वाला विष्णु प्रतिमा है ना, ये चतुर्भुजी है, यानी कि चार भुजा है इसमें, चतुर्भुजी प्रतिमा है, ठीक है, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसमें बस यही एक मंदिर है थोड़ा सा फेमस, ठीक ठाक। उसके बाद हम शाक्त मंदिर में बात करते हैं, यानी कि हम चौसठ योगिनी के बारे में बात करते हैं। तीन नंबर का शाक्त मंदिर, इसमें जो है मंदिर जिसका नाम है चौसठ योगिनी मंदिर, इसके बारे में बात करते हैं। तो आइए देरी नहीं करते हैं। इनके में क्या है कि इसको जो निर्माण काल हुआ है वो आठ सौ पचासी ईस्वी में हुआ है, आठ सौ पचासी ईस्वी में हुआ है और ग्रेनाइट पत्थर में है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ग्रेनाइट पत्थर में है, छतरपुर जिले में है। कहाँ? खजुराहो। ये सारा चीज़ पता है आपको, लगभग लगभग जो है छतरपुर जिले में है, ठीक है। उसके बाद खजुराहो समूह का सबसे प्राचीन मंदिर माना जाता है गुरु, ध्यान दीजिएगा, ये खजुराहो समूह का सबसे प्राचीन सबसे प्राचीन मंदिर माना जाता है। और खजुराहो समूह में ही नहीं, जैसे कि पूरे भारत में चार पांच चौसठ योगिनी मंदिर हैं, इस बात को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सर्च करेंगे ना तो मिलेगा वो, चार या पांच ऐसे चौसठ योगिनी मंदिर है, तो उन सारे चौसठ योगिनी मंदिरों में भी ये सबसे प्राचीन मंदिर है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। खजुराहो समूह में तो सबसे प्राचीन है ही है, ठीक है, दो तरीके से प्राचीन है। और इसमें और क्या जानने योग्य है कि इसमें चौसठ कोठियाँ हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है, चौसठ कोठियाँ हैं, ये सिक्स है, चौंसठ, ठीक है, चौंसठ कोठियाँ हैं। और मंदिर जो है ना वो चतुष्कोणीय है, उसका जो आकार है चतुष्कोणीय है, चतुष्कोणीय है, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। बस इसमें जो है बहुत विशेष नहीं है और ना जो ज़्यादा विशेष कोई पूछता है। बाकी जो अगला आपका है जैन धर्म से संबंधित जैन, जैसे कि उसमें मंदिर कुछ मिले हुए हैं, आदिनाथ के मंदिर हैं, है ना, और पार्श्वनाथ के मंदिर हैं, इस तरह से अलग अलग हैं। तो उस पर ज़्यादा घंटा ही मंदिर है तो बहुत ज़्यादा पूछता नहीं है, बस इतना ही पूछता है। तो इस पर आपको थोड़ा ध्यान दीजिएगा हाँ इस धर्म से संबंधित है। देखिए अभी हम थोड़ा सा बिजी चल रहे थे, बहुत ज़्यादा बिजी चल रहे थे, अभी भी थके हुए हैं। तो ये हुआ कि आज कहीं जाना नहीं था, तो हम सोचे कि ठीक है क्लास ही ले लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। टेंशन मत रखिएगा आप लोग। अब इसी तरह से जो है जैसे चल रहा था कंटिन्यू क्लास, वैसे ही कंटिन्यू क्लास चलेगा। हमको भी पता है कि एग्जाम आ गए हैं, ख़ास तौर पे जो मेरा ये चल रहा है जो टॉपिक या जो अपना कंटिन्यूटी जो चल रही है, ये NET और JRF व TGT PGT के थ्रू ही चल रहा है। KVS का एग्ज़ाम थोड़ा पहले दे दिया है उसका डेट, तो अब क्या किया जाए, तो जितना हो सकेगा उतना कवर किया जाएगा। बने रहिएगा आप लोग, इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।